ये जो लोग हैं, यही लोग ये कहते हैं कि मुगल काल जो था इस देश में वो तो स्वर्णिम काल था, इतिहास में पढ़ाया भी जाता है। वो कहते हैं कि कुतुब मीनार तो हमने बनाया है, ताजमहल तो हमने बनाया, आपने क्या बनाया? ये सवाल उठाया जाता है।
हमें बता रहा हूँ हमें बता रहा हूँ ना देखिए मुगल काल भारत का गोल्डन एज कब बोला जाता है?
हम्म।
जिसको इतिहास का ज्ञान ना हो जिसको मैनिपुलेट करना हो जो नाजायज औलादे हैं। फ़र्स्ट सेंचुरी से फोर्थ सेंचुरी के बीच को स्वर्ण काल बोला जाता है। साउथ में उस वक्त चोल चालुक्य वगैरह थे इधर सब विक्रमादित्य वगैरह ये सब थे। और स्वर्ण काल गोल्डन एज का मतलब जो मुगल लोग हैं इस मानसिकता के लोग ना उनके लिए गोल्डन एज का मतलब क्या है? हरम ये है नाच गाने होते थे ढोलक तबला ये सब बजता रहता था दारू चलती रहती थी। भारतीय सभ्यता के हिसाब से स्वर्णिम काल ये है कि झोपड़ी में रहने वाला आदमी जो था वो भी महाराजा राजा महाराजा का सुख अनुभव करता था। सबके साथ न्याय होता था सबके साथ समान भावना होती थी। ओवरऑल जो स्टेटस ऑफ़ लाइफ है जो कॉन्सेप्ट ऑफ़ लाइफ है जितना अधिकार राजा को था उतना ही अधिकार प्रजा को था। प्रजा सुखी थी। उसको स्वर्णिम काल बोला जाता है न कि केवल इसलिए कि सोने के सिक्के जो है और तबले की थाप दोनों एक साथ जो है खनक रहे हैं और वहाँ पे नर्तकियाँ नाच कर रही हैं। इस चीज़ के लिए नहीं था। उस वक्त की भावना थी उस वक्त दैहिक दैविक भौतिक तीनों तरीके की समृद्धि थी यहाँ पे। सब सुरक्षित थे। तो कॉन्सेप्ट यहाँ पे गोल्डन एज का ये है न।